तो यहां पर मैं यूज करा हूँ Redmi का Note 10 Pro और यहां पर एक अनदर MIUI एटर का अपडेट आ चुका है जो कि आपको काफी ज़्यादा यहां पर पसंद आने वाला है और इसकी Unlocking Animation आप देखी पारे हो कि इतना ज़्यादा आपको ब्यूटिफूल देखने को मिल जाता है जो कि मुझे यार रियली में काफी सही लगा और इसपेसली हमें जो आइकन पेक इस पर यूज कियेगे ना जो कि यार काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग इसे बना देते हैं और यह आइकन पेक मैंने बहुँ टाइम पहले यूज किया था Poco M2 Pro के टाइम पे और मुझे काफी काफी ज़्यादा पसंद आया था लेकिन आज हम बात करने में कि इस रोम के साथ क्या कुछ हमें स्पेसल देखने को मिलता है प्रफॉएंस कैसा है वह साही जनकारी मिलेगी बस रिक्वेस्ट है लाइक कर देना और शेयर जरूर ताकि सब कुछ आपको पता चल सके यहां पर आप देख पावें कि Unlocking Animation काफी सही है और काफी है समूधी यहां पर आपको देखने को मिलता है Face Unlock भी काम कर रहा है यहां पर चाहिना वले वीजट्स आपको Unlock मिलते हैं तो जो भी चाहिए वह आप यहां पर यूज कर सकते हो बट नेट कनेक्ट नहीं इसलिए आपको दूसरा दिखाई दे रहा होगा Old वाला सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहां पर About सेशन थोगा सब मोडिफाइड किया गया है जो कि आप यहां पर देख पा रहे हो और यहां पर Detail & Info की अगर हम बात करें तो वह आपको देखने को मिल जाता है जो कि हमारा 1.0.17 MI आई यानि Global पे रन कर रहा है जहां पर 4 मंद का Security Patch है latest वाला लेकिन Android 13 आपको देखने को मिल जाता है अच्छी बात है कि Security Patch को यहां पर अपडेट करा गया है वहीं पर आप देखो कि ElectroCarnal V6A यहां पर यूज करा गया है Smoothness की बात करें तो हां overall काफी सही रहता है बट हां sometime जब भी आप क्लिक कर गोए तो कुछ भी चीज का response जो कि delay आता है बाकी अदर जगहों पर वह चीज यहां पर आपको नोटीस होती है सेटिंग के अंदर इन करते हैं तो यहां पर आपको global room है तो multi language support आपको देखने को मिल जाता है जो कि अच्छी बात है साथ-साथ यहां पर वोई सेट आपको floating window, LED light वगेरा के option मिल जाते हैं बैटरी के अंदर, screen on timing के अगर बात करते हैं तो वह चीज यहां पर आपको देखने को मिल जाता है कि add होया हुआ है अच्छी बात है अनदर यहां पर facial lock fingerprint वो working रहता ही रहता है allow all rotation का अभी option आपको यहां पर मिल जाता है अच्छी बात है अनदर यहां पर जो हमारा home launcher है यह थोवा साथ आपको different technique को मिलेगा जहां पर जेस्टर्स ऊपर की और है बाकी यहां पर है search bar यहां पर आपको देखने को मिलता है high dab अगेरा है global icon animation है recent के अंदर आपको simple सी चीज जाता है another wallpaper and personalization की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको देखने को मिल जाता है इस पर टैप करने के बाद भाई hyperos latest personalization features जो की अच्छी बात है के Android 13 पर भी इसे रखा गया है मुझे पसंद आया यहां पर आपको AOD के नाम पर जो unlocking features मिलते है वह आपको मिल जाता है जो कि आ ठीक पा रहे हो टेंसे के तको या से डियूल वगएरा या ओलवेज और थीम डाइकन जहांसा आप थीम इस्टोर पर स्विच करके बाकी जगहों के भी आप थीम वगएरा अपलाई यहां पर कर सकते हो बाकी वह सिंपल से वाल पर बगएर के आपको features मिल जाते हैं जैसा कि यहां पर दिया गया है और हाँ dynamic भी add होने लग गया है आज कल इस device के अंदर जो कि लाश्ट टाइम के रोम बेपी में बताया था तो यहां पर यूज कर पाऊगे बट उसके लिए आपको मी एकाउंट लॉग इन करना पड़ेगा जैसे कि बाकी जगहों पर करना परता है जादर यहां पर खुद का इसका थ्वस एक्ष्टा कॉस्टमाइशन दिया गया है जो कि dfs है max fps for all application enhance notification control और बाकी वह से similar option है जो कि system default हमें देखने को मिलते हैं इसके लिए यहां पर ज्यादा कुछ यहां पर आपको दिखाई नहीं देता तो कॉस्टमाइशन ज्यादा कु प्लर है हमारे Poco F5 device के लिए तो उसी का control center of modification यहां पर add किया गया है जहां पर monet आप चाहो तो on कर सकते हो यहां पर कितने tiles हो चाहिए वह चीज़ आपको देखने को मिलेगे लेकिन हां उसके लिए एक बार reboot करना परेगा जो कि आप देखो यहां पर apply button यहां पर color change हो चुक कर लोगे तो तो इस तरह की से यह चीज़ आपको दिखाई देती है एक apply का button भी आपको यहां पर देखने को मिलता है जो कि sometime आपका काम कर जाएगा और sometime maybe आपको system reboot करना पड़ सकता है तो इस चीज़का आप यहां एक वाट जरूर रखना तो यहां पर हमारा जो EY restart हुआ है यानि हमें आप चेंज़ देखनी को मिलने वाला है तो आप देखने को यहां पर tab में बदलाव आ चुका है तो इस तरही से advanced control center आपको मिलता है जो कि मुझे यहां पर reality में काफी अच्छा लगा है वहां पर हम बात करें बाकी दो चीजों की performance होगे रखी तो वह मैं आप आपको दिखा जाता है और यहां पर जो camera है वह आपको देखनी को मिलता है वही system default वाला camera तो leica का latest camera यहां पर नहीं है और हाँ अलग से dolby भी यहां पर add कर दिया गया है जो कि आप यहां पर देख पारे हो तो system default dolby यहां पर dead है आपको इसका ही use करना पर और यह आपको output सह ही देता है तो switch करते हैं गालरी के ऊपर और result को check out करते हैं तो system default app की बात के लिए तो आपको इतना ही देखनी को मिल जाता है जैसे कि आप यहां पर देख पायो डॉल बेंक्लूड वगरा रहता है इसके बाद यहां पर हमारा notification area मैंने आपको सोख करीं दिया control center आप देखनीकों में मिल रहा है cpu ट्रोटल नॉर्मली काफी जड़ा ट्रोटल करता है पर जो मैं फोन को थोड़ा cool down करता हूं उसके बाद जब मैं चेक करता हूं यहां पर आप देख रिजल्ट काफी सही है जो कि एक लाग श्यासे मैक्स और एक लाग श्यातर जार है और यहा नौ इसुज और साथ साथ यहां पर आपको देखनी को मिल जाता है वह है डिवाइस रट्रोटिकेशन का इसू यानि यहां पर आपका बैंकिंग अप काम नहीं करेगा दिक्कत आने वाला है तो इससे आपको मैनौली रूट वगरा करने के बाद फिक्स करना पर सकता है कि आपको दिक्कत नहीं आने वाला बागी चीजे जो कुछ भी थी मैंने यहां पर आपको जो कर दिया अब टोटली यह डिपेंड करेगा आपके उपर करना चाहते हैं नहीं क्योंकि रोम मुझे यह पसंद आया है बट आप चाल गया वह सूपर डूपर स्मूद मिल जाए त जालना कैसे तो वही सिम्पल सा वाइफ फ्लैस फॉर्मेट कर देना है और रिबूट कर देना आपके फोन के नतर यह डल जाएगा मैं इस्टलेशन एड़ कर दूँगा लास्ट में ताकि आपको दिक्कत ना है मैं मिलता हूं इस वीडियो में थांक्स वॉचिंग बाइ लॉठर शيकर संबीट करों नि करेंडे के पाथ पोन को फोन द्याइप करेंगे लाइट आपड़ Кरेंगे आपके फ्लैस या तो और फोन को वाव्याप लिए को उपन हो जाएगा में यह जब भी आप रोंप लेस्ट पूछन पूछा पूंच उप्छ करन तोसी répondre करना के आपको root करना या नहीं तो वैसे मैं volume up, down या power button का यूच करते हुए command को run करते जाना अगर आता है तो otherwise normal flash होने देना अगर starting में flashing में कोई भी error आता है तो आप एक वा simple क्या कर लेना reboot to recovery कर लेना और उसका room को दुआरा refresh कर देना जैसा कि यहां पर मैं कर रहा हूँ और उसके बाद simple format कर देना या type करके और reboot कर देना कुछी minute में आपका phone है जो on हो जाएगा उसके आप setup करके यूज कर पाओ गए बिल्कुली simple और easy तरीका है और कुछ एक्सा करने के ज़ुरत नहीं है झाल झाल झाल